Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology में चैप्टर नंबर फोर और लेक्चर नंबर आठ, है ना, सेंट्रली एक्टिंग मसल्स रिलैक्सेंट। यानी कि यहां पे हम लोग सारी बातें किसकी कर रहे थे, वो सारी ड्रग्स जो हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर काम करती हैं, ठीक है। तो सेंट्रली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट, तो मसल रिलैक्सेंट का क्या मतलब है मैं बता दूं। कभी जैसे कभी दौड़ भाग की होगी या कभी जिम गए होगे तो मांसपेशियां अकड़ सी जाती हैं, टाइट हो जाती हैं। हम कहते हैं ना कई बार मांस हमारा अकड़ सा गया है, तो वो जो अकड़न सी आती है उसी को जब रिलैक्स करने के लिए हम लोग क्या बोलते हैं, मसल्स रिलैक्सेंट बोलते हैं, ठीक है। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मसल्स रिलैक्सेंट बोल देते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। <coughs> तो क्या है इसकी definition? These are the drug which reduce skeletal muscle tone. ये सारी बातें कहीं ना कहीं हम लोग कहां कर चुके हैं, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री जो पार्ट वन था हमारे पास, यानी कि d pharm फर्स्ट ईयर में जो हमने पढ़ा था, वहां पे कहीं ना कहीं सारी बातें हम लोग पहले भी कर चुके हैं, तो वाले लेक्चर्स भी तुम लोग रिपीट कर सकते हो, ठीक है। एंड लेसन मसल स्पास्म, स्पास्म होता है जो ऐठन होती है, ठीक है। By a selective action in the cerebrospinal axis, कहां पे काम करता है ये हमारा सेरेब्रोस्पाइनल की जो एक्सिस होती है, विदाउट अल्टरिंग कॉन्शियसनेस। हम जो यहाँ पे पेन किलर खाते हैं, मसल रिलैक्सेंट खाते हैं, वहां पे हमारा कॉन्शियसनेस यानी कि हमको किसी भी टाइप का, आ, बेहोशी वगैरह या हमारा दिमाग सोता नहीं है उन मेडिसिन से। या इसको हम आदत एक और तरीके से देख लें, इन्हीं को एक और नाम है स्पास्मोलाइटिक। क्या बोलते हैं, spasmolytic, also known as centrally acting muscle relaxant. यानी कि तुम्हारे पास क्वेश्चन आ जाए सेंट्रली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट या फिर क्वेश्चन आ जाए स्पास्मोलाइटिक, तो सेम बात है। आर यूज टू एलिविएट मतलब कम करना मस्क्यूलोस्केलेटल पेन, जो मसल्स में पेन होती है ना, कई बार चोट लग जाती है, पैर मुड़ जाता है तो खिंचाव आ जाता है, spasm and to reduce spasticity in a variety of neurological condition. Spasticity कई बार हमारे नर्व्स की वजह से भी जो हमारी न्यूरोलॉजिकल कंडीशन होती है उनमें भी क्या आता है, नसों में तनाव आता है, तो उसको भी क्या करता है, ये कम करता है। क्लासिफिकेशन की बात करें तो कुछ मेडिसिन जो लोग मेडिकल स्टोर पे बैठते हैं जानते हैं, तो बताऊं मैं, जैसे कि एक क्लोरजॉक्सोन बड़ा फेमस तुम लोगों ने सुन रखा होगा, ठीक है, डाइजीपाम तो सुना ही हुआ है, और थायोक्लो, थायोक्लोकोसाइड, ठीक है ना, और टिजानिडीन, ये मेडिसिन बड़ी फेमस है। अगर नॉर्मली मतलब देखोगे तो ये चलती है मार्केट में, ये, ये और क्लोरजॉक्सन मसल रिलैक्सेंट के लिए, यानी कि आपने बहुत ज्यादा भागदौड़ कर ली है, बहुत ज्यादा भागदौड़ कर ली है, ठीक है ना। तो तुम देखोगे जैसे इसमें एक आती है इंटाजेसिक एमआर आती है, आपकी एक फ्लेक्सॉन एमआर आती है। एमआर का मतलब होता है मसल्स रिलैक्सेंट। इन मेडिसिन में देखना ये दवाइयां मिलेंगी तुमको, ठीक है ना। तो एक हो गया मेफेंसिन कंजीनर, यानी कि मेफेंसिन के रिश्तेदार, बेंजोडाइजेपिन्स, गाबा मिमेटिक, गाबा को जो मिमिक्री करते हैं गाबा की तरह, और सेंट्रल अल्फा टू एगोनिस्ट। अब अल्फा टू का मतलब समझते हो यहाँ पर, ठीक है ना। तो बातें यहाँ पे फिर कह रहा हूं मैं, चीजों को बार बार रिपीट नहीं करेंगे वरना वही बहुत लेंथी हो जाता है। सिंपल सी बात समझनी है, मेफेंसिन कंजीनर उसके रिश्तेदार हो गए या उसके जैसे हो गए, बेंजोडाइजेपिन, गाबा, सबके एक एक दो दो हमें याद कर लेने हैं और हमारा क्लासिफिकेशन खत्म हो जाता है। फार्माकोलॉजिकल एक्शन की अगर मैं इसकी बात करूं तो फार्माकोलॉजिकल एक्शन में देखो ऑल हैव सेडेटिव प्रॉपर्टी, यानी कि सबके सबके पास क्या होगी, सेडेटिव प्रॉपर्टी होगी। अब ये मत कहना कि सर सेडेटिव का मतलब क्या होता है, मैं बता चुका हूं सेडेटिव क्या होता है, लेक्चर हम पूरा कर चुके हैं सेडेटिव और हिप्नोटिक्स का। They have no effect on neuromuscular transmission, यानी कि जो ट्रांसमिशन होता है नर्व्स का मसल्स के लिए उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं आता है, एंड और muscle fibres, but reduce decerebrate rigidity and hyperreflexia. Hyperreflexia मतलब जो एक तरह से मसल का फड़कना बहुत ज्यादा या जो रिजिडिटी अकड़न सी आती है उसको क्या करते हैं ये रिड्यूस करते हैं, ठीक है। डोज की बात करें तो डोज में ये, ये, ये और ये है ना, क्लोरजॉक्सोन, डाइजीपाम, थायोक्लोचिकोसाइड और टिजानिडीन के डोज, इनको तुम याद कर लोगे, बाकी तो चार पांच ज्यादा नहीं है, ठीक है ना। तो हम देख सकते हैं डाइजीपाम का इस्तेमाल हम लोग टिटनेस में भी कर रहे हैं, तो ये एक हमारे लिए वैसे भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, है ना। कितने कितने एमजी की टैबलेट कैसे कैसे दी जा रही है ये हमारे डोज में आ जाएगा। तो डोज तो हमें याद ही करनी रहती है, इसमें कुछ खास नहीं है। बात करते हैं इंडिकेशन की, तो जितनी भी बीमारियां ऐसी हैं ना, कई बार जैसे देखते हो कोई बीमारियां ऐसी होती है हमारे हाथ पैर ऐंठते हैं, अकड़ते हैं, ठीक है ना, अकड़न सी रहती है बॉडी में, कुछ नसों की वजह से होता है, तो वो सारी जहां जहां पर हमारे पास क्या रहेगा, स्पास्म। अब स्पास्म वाली बीमारियां कौन कौन सी होती है, एक होती है acute muscle spasm, torticollis, lumbago, back ache, कई बार कमर में दर्द होता है उसमें मांसपेशियों में खिंचाव सा आ जाता है, इसकी वजह से दर्द होता है। अब बैक एक हमको पता है भैया, है ना, कि हाँ कब <coughs> कमर दर्द को कहते हैं, पीठ के दर्द को, लेकिन बाकी सब कहोगे सर ये क्या है, अरे ये भी एक तरह की क्या है, मसल्स की प्रॉब्लम है, इनमें मसल्स ऐंठ जाती है, ये पीछे बैक की ऐड है तो इसका बैक एक बोल दिया। न्यूरैल्जियास, ठीक है ना, हमारे जो न्यूरॉन्स को लेकर प्रॉब्लम आ गई। एंजाइटी और टेंशन, जब परेशान होते हैं ना तब भी हमारा क्या है, मांसपेशियां सर में कई बार खिंचाव लगा, सर में दर्द होने लगता है, या हमारे बॉडी के किसी खास पार्ट में कई बार देखोगे टेंशन में दर्द होता है, वो मांसपेशियों में खिंचाव आता है। अच्छा, जैसे यहाँ पर क्या है, एक दो तीन चार पाँच छह सात पॉइंट है, तुमको जो जो आसान लगे, जैसे मसल स्पास्म आसान लगेगा, बैक एक आसान लगेगा, एंजाइटी आसान लगेगा, टेंशन आसान लगेगा, टिटनेस आसान लगेगा, तो जो जो आसान लगते हैं उनको याद कर लो, जो तुमको लगता है कि हाँ ये मैं भूलूंगा नहीं, ठीक है। इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी, जब ये थेरेपी चलती है तभी हमारे मांसपेशियों में क्या होता है, खिंचाव सा आता है। ऑर्थोपेडिक मैनिपुलेशन, ठीक है। तो ये सारी वो बीमारियां हैं या वो सारी कंडीशन है जहां पे कहीं ना कहीं हमारे स्पास्म आता है और उसको ठीक करने के लिए हम लोग सेंट्रली एक्टिव मसल रिलैक्सेंट का इस्तेमाल करते हैं। कॉन्ट्रा इंडिकेशन हमेशा की तरह हेपेटिक यानी कि लिवर और रीनल यानी कि किडनी, अगर इनमें कोई दिक्कत है ज्यादा, इनका फेलियर है या इनमें डिजीज बीमारी है तो हम इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। कॉम्बिनेशन विद सीएनएस डिप्रेसेंट, अगर सीएनएस के डिप्रेसेंट जो उनके साथ, उन दवाइयों के साथ अगर हम इसका इस्तेमाल करते हैं तो वो कई बार हमारे लिए सही नहीं रहता है, जैसे कि बार्बिटुरेट है, ओपियोइड है, ठीक है, ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट है, अल्कोहल है, इनके साथ इसका इस्तेमाल ना किया जाए तो बेटर है, ठीक है। Use caution with pregnancy, breast feeding, seizure disorder and heart disease. Heart disease है, प्रेगनेंसी है, ब्रेस्ट फीडिंग करा रहे हो या सीजर जैसे डिसऑर्डर है, इन केसेस में इन दवाइयों का इस्तेमाल बड़ी ही सावधानी से करें। क्लियर है? तो छोटा सा लेक्चर था, कुछ खास नहीं था हमारे पास, और ये हमारे पास ये लेक्चर खत्म हो जाता है। तो कितने छोटे छोटे लेक्चर हो गए, कितना मजा आता होगा, एक एक लेक्चर पाँच पाँच दस दस मिनट के, आठ आठ मिनट के खत्म हो जा रहे हैं, ठीक है ना। तो इसका फायदा उठाएं, ठीक है, और पढ़ते रहें, ठीक है। अब छोटे लेक्चर उनका फायदा ये भी है कि एक लेक्चर को पाँच पाँच दस दस मिनट के हैं तो कई बार सुन सकते हो, सुनने से ही तुमको बहुत सारी चीजें क्या हो जाएंगी, याद हो जाएंगी। क्लियर है बातें? तो करना क्या है, पढ़ते रहना है और रिवाइज करते रहना है। ओके, ऑल द बेस्ट।